हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि miscarriage होने के क्या संकेत और लक्षण होते हैं और आपको डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए, क्योंकि miscarriage किसी भी माता-पिता के लिए एक दर्दनाक अनुभव होता है। आंकड़ों के अनुसार दुनिया भर में लगभग 20% प्रेगनेंसीज पहली तिमाही में miscarriage की ओर चली जाती हैं, miscarriage के कारण समाप्त हो जाती हैं। कई बार महिलाओं को इस बात का एहसास ही नहीं होता कि वे प्रेग्नेंट हैं और शुरुआती हफ्तों में वो अपने होने वाले बेबी को खो देती हैं। समाज में एक आम धारणा ये भी है कि प्रेगनेंसी के दौरान माँ की लापरवाही बरतने, ज़्यादा चलने फिरने या उछलने कूदने के कारण ही miscarriage होता है, लेकिन ये बात सच नहीं है, क्योंकि डॉक्टर्स की माने तो miscarriage कई कारणों से हो सकता है, जिसको आप कुछ सामान्य संकेत और लक्षणों से भी समझ सकते हैं। कई मामलों में प्रेगनेंसी के 15 हफ्ते के भीतर ही miscarriage हो जाता है और महिलाओं को पता भी नहीं चलता कि वो प्रेग्नेंट भी हुई थी। ऐसे में जरूरी है कि महिलाओं को गर्भपात यानी कि miscarriage होने के लक्षणों के बारे में पता रहे, जिससे इस तरह का कोई भी संकेत मिलने पर वे तुरंत डॉक्टर के पास जा सके, क्योंकि miscarriage होने से आपकी बॉडी पर भी बुरा असर पड़ता है। तो इन सभी में सबसे पहला है कि प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में अगर आपको ब्लीडिंग हो तो इसका मतलब miscarriage ही हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आमतौर पर शुरुआती दिनों में हल्की ब्लीडिंग होना नॉर्मल होता है। लेकिन चिंता करने की बात तो तब हो जाती है जब आपको स्पॉटिंग या फिर क्लॉट्स के साथ साथ ज़्यादा ब्लीडिंग हो और ब्लीडिंग के दौरान ब्लड का रंग भूरा या फिर गहरा लाल हो। इस हालत में आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए, उनसे कंसल्ट करना चाहिए। इसके अलावा महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान पेल्विक एरिया के आसपास हल्का सा प्रेशर पड़ने लगता है और ये उन्हें डिलीवरी से पहले होने वाले लेबर पेन जैसा भी लग सकता है, लेकिन शुरुआती महीने में इस तरह का कॉन्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए। ऐसा होने पर भी ये miscarriage का ही एक संकेत होता है और इसका मतलब ये है कि आपका जो सर्विक्स है वो कमजोर हो रहा है। या फिर कई बार हल्की ब्लीडिंग और दर्द के साथ भी miscarriage के और लक्षण ना दिखें तो ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। कई बार आधा miscarriage हो जाता है, आधा बेबी अंदर ही रह जाता है। ऐसे में पूरा miscarriage डॉक्टर से कराना जरूरी है, नहीं तो आपकी सेहत को काफ़ी नुकसान पहुंच सकता है। और बैक पेन या पीठ के निचले हिस्से में दर्द होना भी miscarriage का ही संकेत हो सकता है। ऐसे में भी आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए, उनसे राय लेनी चाहिए।
इसके अलावा प्रेगनेंसी में वाइट डिस्चार्ज होना नॉर्मल तो होता है, लेकिन अगर इनमें से किसी भी प्रकार की स्मेल आ रही है तो ये किसी तरीके की इन्फेक्शन की ओर इशारा करता है, जिससे आपके बच्चे को भी खतरा हो सकता है। इसके अलावा जिन महिलाओं का गर्भपात बार बार होता है उसके पीछे क्रोमोसोम असामान्य होना अहम कारण हो सकता है। इसके अलावा अधिक उम्र में कंसीव करने की कोशिश करना भी एक कारण होता है miscarriage का, क्योंकि जो महिलाएं 35 वर्ष से ज़्यादा उम्र में कंसीव करने की कोशिश करती हैं उन्हें बार बार miscarriage हो सकता है। इसके अलावा ज़्यादा भागदौड़ करना या फिर ज़्यादा ट्रैवलिंग करना ये भी एक कारण होता है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा भागदौड़ करना या पहली और तीसरी तिमाही में यात्रा करना भी miscarriage का एक कारण बन सकता है। इसके अलावा पेट पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ना या फिर किसी तरह की चोट लगना भी इसका एक कारण होता है, क्योंकि अगर प्रेगनेंसी के दौरान महिला के पेट पर चोट लगती है या प्रेशर पड़ता है तो भी miscarriage हो सकता है। इस कंडीशन में आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।